पैसा खुदा तो नहीं पर खुदा की कसम खुदा से कम भी नहीं पैसा आज हर इंसान की जरूरत है लेकिन पैसे को एक कहते हैं लक्षमी माता को एक वर्दान है कि ये चंचला है, ये किसी जगद स्थिर होकर नहीं रहते, टिकते नहीं है खैर कोई नहीं, हम इंसानों के हाथ में है कि हम अपना बैस्ट दें, अपनी मेहनत करें और हमें मालक्षमी को कैसे भी करके हमारे पास आना ही हो यहां मैं आपको सुपर काम्याबी पाने के लिए कुछ ऐसी टिप्स बताने जा रहे हो कि इन टिप्स को अगर आप ध्यान से समझ जाएंगे तो यकीनल काम्याबी की सुर्यों पर चड़ना आपका बहुत छोटी-छोटी सी बाते हैं इसमें लोग ध्यान नहीं देतें किसीने पढ़ाई के हुई है ठीक है अपने गया हुआ है बहुत अच्छी स्टड़ी के हुई है अच्छी बिजनसमेंट में बिजनसमेंट है लेगिन जो क्वालिटी एक सक्सेस्फुल इंसान को चाहें वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हूँ इससे बहले मेरी एक रिक्वेस्टर जरूर है कि आप अगर सब्सक्राइब का बटन क्लिक नहीं किया है तो प्लीज इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें दिखें सक्सेस्फुल कौन नहीं होना चाहता हर इनसान चाता है कि मैं काम्याबी के शिखर तक पहुचू और उन में से अगर सो लोग उने ऐसा सोचा है तो वो मुष्टली दो चार लोग ही काम्याबी के शिखर तक पहुच पाते हैं उसके पीछे कारण गया है इसका कारण ये है कि सो में से सिर्फ दो या चार लोग ऐसे हैं जिनमें वो qualities हैं कि वो काम्याबी के शिखर तक पहुँचे हैं क्योंकि हर इंसान कहता है अब देखे बहुत अच्छा पढ़ा लिखा बुद्धिमान इंसान भी है तब भी वो इतना काम्याब नहीं है इसके पीछे एक कारण है study अपने जगा ठिक है जरूरी है बहुत जरूरी है लेकिन उससे पर ज्यादा जरूरी है कि हर इंसान के अंदर जो qualities होनी चाहिए successful होने के लिए वो qualities आपको किताबों में नहीं मिलेंगी वो सिर्फ और सिर्फ एक अनभव से मिलती है जानकारी से मिलती है यहां मैं आपको उन qualities के बात बता रहे हूं जो qualities आपको अपने अंदर लानी है क्योंकि जो इनसान अपने दुनिया को नहीं बदलना अपने आपको change करना है अइंगर आप successful नहीं है बार बार निराश हो रही हैं आप किसी काम को करकि उसमें successful नहीं सबसे पहली क्वालिटी सबसे पहली क्वालिटी यह है कि आप की Mental हालत मांसिक शक्ती जो है वो स्ट्रॉंग होने का अप कोई मानेगा तो नहीं कि मेरी मांसिक आपसे है कारण जानिए आपके प्लान में गड़वड है आप सही तरीके से किसी चीज को नहीं चला रहे हैं या आपको वो चीज को उस तरीके से देखने का नजर्या नहीं है जिस तरीके से आज सक्सेस्फुल हो पारें देखने क्योंकि जो सही माइड कंडिशन में होंगे वो चीज की उस पॉयंट को पकड़ लेंगे जहां वो बार- harmful अपनी सक्सेस्फुल नहीं हो पा रहे हैं जहां उनको बार-बार सफलता की जगा असफ़लता मिल रही है वो उस पॉयंट को पकड़ लेंगे तो अगर आपकी mentally हालत ठीक है तो आप एक अच्छा business plan बनाने में भी आपका जो योगडान होगा वो better होगा और अगर आपका एक business plan अच्छा बना हुआ है और उसके बाद भी आपको लगता है कि फिर भी मुझे असफलता मिल रही है तो आपकी अगर mentally condition बहुत strong है तो आप उस कमी को उस बरीकी से पकड़ कर निकार लेंगे कि क्या कमी रह रहे है जिसकी वज़े से मैं successful नहीं हो पा रहा हूँ बजाए irritate होने के बजाए आपको दूसरों के उपर चिलाने के उससे ज़्यादा बेटर यह होगा कि अगर आपके mentally condition सही है तो आप अपने business plan में सुधार करेंगे दूसरों को नहीं बटके अपने आप अपने plan में सही condition में लेते जाएंगे दूसरी चीज जो आपको चाहिए आपकी जो काम्याभी है अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि आप स्वस्त रहे शरीर आपका स्वस्त रहे आपका खाने पीने का time नियत हो यनि दीखे 70% हम लोगों को जो successful होना है वो एक mind में एक इच्छा है कि हमें यह काम करना है और इसमें successful होना है क्योंकि हमें दुनिया को दिखाना है 30% कहीं लोगों के chances होते हैं कि हमें रोटी खानी है इसलिए हमें काम करना है तो आपको अपना जो diet plan है वो ठीक रखना चाहिए अपने को exercise time अपने आपको जो एक time लेना है अपने health को वो जरूर निकालें यह डूसरी और सबसे बड़ी condition सही है क्योंकि ऐसा है आपके पास माइंड में प्लान भी है आप काम करने के लिए उत्साहित भी है लेकिन अगर आपका शजीद साथ नहीं तेरा तो आप disturb हो जाएंगे मैं यह करना चाहता था लेकिन अभी मेरी मैं बिमार हूँ और मैं नहीं कर पा रहा या मैं कमजोर हूँ तो मैं नहीं कर पा रहा तो आपको एक healthy diet लेना बहुत जरूरी है तीसरी और सबसे चीज़ इंपोर्डन चीज़ जो है वो यह है successful होने पर लिए कि आपको knowledge अच्छी होने चाहिए अगर आपको knowledge नहीं भी है तो जो काम आप करने जा रहे हैं उसके अच्छे से knowledge ले market में उसकी क्या repetition है जो माल आप बनाने जा रहे हैं जो business आप करने जा रहे हैं market value उसकी पता होनी चाहिए market में आपके पकड़ होनी चाहिए और अगर आप market में वो काम आपको मान लीजे knowledge नहीं भी है तो आप किसी को छोटा बड़ा नहीं समझें जहां से आपको knowledge मिले आप उस knowledge को फॉरां गें करें चाहिए वो आपको एक labor से ही मिल रही है यह मत सोचे कि मैं तो मालिक होंगे छोटा से labor मुझे क्या बताएगा नहीं जो काम करने वाले होते हैं उन लोगों के लिए यह चीज मैटर नहीं करती उन्हें knowledge चाहिए तो वो किसी से भी knowledge को लेंगे तो तीसरी आपने जो सबसे बड़ी चीज है वो knowledge की होनी चाहिए और knowledge में सब तरह की knowledge आती है माल की knowledge, market की knowledge, समान को कहां कैसे adjust करना है उसकी knowledge, सब हर चीज की knowledge यानि जिस business में आप successful होना चाहते हैं उसकी हर तरीके पकड़ा आपके हाथ में होनी चाहिए चोथी चीज जो आती है वो ये कि आपको कड़ी महिनत करने का एक उत्साह हमेशा हमल में रहना चाहिए जहां आप 9 बज़े पहुँचने वाले हैं क्योंकि आगर आप में उत्साह होगा तो of course आप 15 मिट पहले ही पहुँच जाएंगे ये उत्साह बड़ा जरूरी है ये इच्छा होनी बहुत जरूरी है कि मुझे वो काम करना है और मुझे उसके लिए आप excited है कि मुझे इसमें successful होना है तो जहां आप 9 बज़े पहुँचने वाले हैं वहां आप पहुँच जाएंगे तो ये उत्साह हमेशा बना रहना चाहिए तब तक जब तक आप सफल ना हो जाएं और जब आप देखेंगे कि आप सफर होना शुरू होएं, तो वो काम जिसमें आप सफर हो रहे हैं, वो आपको एक आनंद देने लगेगा, एक मज़ा आने लगेगा, फिर आपको उस काम को किसी को कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि करो, आप उस काम को करने के लिए खुद अच्छी लीडर्षिप, आपके अंदरी लीडर्षिप की जो भावना है वो अच्छी होनी चाहँए, आप एक अच्छी लीडर हो, आप अपने लीबर के उपर कैसे कंट्रोल करना है, कहां कहां तक उसके साथ दोस्ताना वहवार रखना है, कहां तक उससे मालिक नोकर का वहवार रखना है, यह लीडर्शिप की जो क्वालिटी है, यह कई बार सब लोगों में नहीं होती है, यह होना बेहर जरूरी है, अच्छा लीडर जो होगा, वो अपने अंडर करने वाले 100 इसके साथ छेनी चीज जो आती है सुरी ये पांच चीज़ें ही हैं मेरे पस तो ये सब विए क्वालिटी जो मेरी नॉलेज में थी और मैंने आप लोगों को बताई है और इसके साथ ही एक अच्छा बिजनस जो है उसको मैंने खुद भी डेवलप किया है और मैं उसमें सक्सेस्वल भी रही हूँ आप सब के साथ ये शेयर करके मुझे बहुत खुशी सी हो रही है हो सकता है मेरी ये वीडियो आप लोगों को उखी कोई inspiration दे कोई motivation दे स्वस्त रहें, खुश रहें, खुश हाल रहें धन्यवाद